सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Emitra Solution को और दबाइए घंटे बटन को हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले प्राप्त करने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गणेश ओझा और स्वागत है आपके अपने YouTube channel Emitra Solution में। दोस्तों, CSC VLE के लिए बहुत ही बड़ी खबर है और बहुत ही खुशी की बात है, और वह खुशी की बात क्या है हम जानेंगे इस video के माध्यम से। तो सबसे पहले तो मैं आपको वो न्यूज़ दिखा देता हूं जो सबसे बड़ी खुशी की बात है। दोस्तों, CSC VLE के लिए ये खुशखबरी की बात है कि सीएससी के ऊपर जल्द ही आधार का काम है जो शुरू होने वाला है। ये ऑफिशियल न्यूज़ है और सीएससी के सीईओ दिनेश त्यागी ने ये बात कही है अपने ट्वीट में। तो हम पहले तो वो ट्वीट देख लेते हैं और उसके बाद में ये खबर जान लेते हैं। तो दोस्तों, मैं आता हूं अपने ट्विटर पर। यहाँ पर लिखा हुआ है, दिनेश त्यागी ने लिखा है कि CSC e governance India started Aadhaar registration work. यहाँ पर उन्होंने अपना पूरा का पूरा जो ट्वीट है वो दिया है, तो हम देख लेते हैं उस ट्वीट को। इसमें लिखा है, न्यू दिल्ली दिसंबर 28 PTI CSC e governance services India limited a special purpose vehicle under MeitY on Friday restarts restarted Aadhaar registration and other related works which is planned to expand across the country next week. यानी सीएससी ने आधार का जो काम है वो इनरोलमेंट का, रजिस्ट्रेशन का जो आधार का काम है वो शुरू कर दिया है। जल्द ही यह अगले सप्ताह से पूरे देश में लागू हो जाएगा। हम इसकी हिंदी जान लेते हैं क्योंकि हमने इसका हिंदी ट्रांसलेशन यहाँ पर गूगल से किया है। तो इसमें लिखा है 28 दिसंबर PTI CSC e governance services India limited meet के तहत एक प्रयोजन विशेष प्रयोजन वाहन ने शुक्रवार को आधार पंजीकरण और अन्य संबंधित कार्यों को फिर से शुरू किया है, जो अगले सप्ताह देश भर में विस्तार करने की योजना है। सीएससी एसपीवी ने आधार नामांकन भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी यूआईडीएआई के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं ताकि आधार नामांकन को रोल आउट किया जा सके। यानी दोस्तों, जल्द ही हमारे सीएससी के ऊपर आधार का जो काम है वो शुरू हो जाएगा। ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है। सीएससी के सीईओ दिनेश जी त्यागी ने लगभग 18 घंटे पहले ये ट्वीट किया है अपने ट्विटर के ऊपर। तो आप ट्विटर के ऊपर जाकर के इस ट्वीट को देख सकते हो। आगे लिखा है, अपने परिसर के भीतर अद्वितीय आईडी धारकों के प्रोफाइल में सुधार और बदलाव किया जा सके। यानी अपने ही परिसर के भीतर हम किसी भी कस्टमर के प्रोफाइल में बदलाव कर सकते हैं और उसमें सुधार कर सकते हैं। हमने आगे दिनेश जी त्यागी कहते हैं कि हमने दिल्ली के ओखला में अपने मुख्यालय से आधार पंजीकरण का काम फिर से शुरू कर दिया है। जल्द ही यह सुविधा 27 राज्यों की राजधानियों में सीएससी में शुरू की जाएगी और धीरे-धीरे यह सुविधा पूरे भारत के सभी जिलों जिला मुख्यालयों में शुरू की जाएगी, यानी जल्द ही ये पूरे जिलों में शुरू हो जाएगी, सभी राज्यों के सभी जिलों में शुरू हो जाएगी। सीएससी एसपीवी के सीईओ दिनेश त्यागी ने पीटीआई को बताया, हमने अपने परिसर के भीतर इस सेवा की पेशकश करने की अनुमति मिल गई है। मैं दूरसंचार, आईटी और कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद को सीएससी में विश्वास जगाने और यह सुनिश्चित करने के लिए धन्यवाद देता हूं कि हमें आधार पंजीकरण का काम वापस मिल जाएगा, यानी जल्द ही अपने को ये आधार का काम है जो मिल जाएगा। तो ये सीएससी एसपीवी के सभी वीएलईज के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी होगी और कमाई का अच्छा साधन भी हो सकता है और हम सभी ग्राहकों को संतुष्टिपूर्ण उनका कार्य करके दे सकते हैं। तो जल्द ही, पहले ये आधार का काम हमारे सीएससी पर था लेकिन वापस ले लिया गया था किसी कारणवश से, लेकिन अब ये जो काम है वो जल्द ही हमारे इस सीएससी के ऊपर वापस से शुरू होने वाला है। जल्द ही ये काम है जो हमें CSC VLE को मिल जाएगा, क्योंकि ये जो दिल्ली के ओखला से प्रारंभ हो चुका है और जल्द ही पूरे राज्यों में ये फैल जाएगा। तो दोस्तों, आपके लिए ये बहुत बड़ी न्यूज़ है जो मैं लेकर के आया हूँ। यदि आपको हमारे इस वीडियो से कुछ हेल्प मिलती हो या यदि हमारा आपका वीडियो अच्छा लगता हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। यदि आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, यदि आप बेल के आइकन को भी दबा देते हैं तो हमारे चैनल के लेटेस्ट वीडियो की जो न्यूज़ है वो आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों, जल्दी से हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और साथ में ही बेल को आइकन दबा दीजिए ताकि आप हमारे वीडियो से वंचित न रहो। तो आज के वीडियो में हमारे पास में यही एक छोटी सी न्यूज़ थी जो मैंने आपको दे दी है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करें। आज के video में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।